फिर से आप सभी का स्वागत है royalcarrier के इस यूट्यूब चैनल पे। मैं हूं अशफाक। अभी जो हम लोग इस क्लास में क्वेश्चन देखेंगे वो रहेगा आपका फिजिक्स का, जिसके तीसरे एक्सरसाइज यानी Electricity जो आपका है उस चैप्टर के Objective Question को देखने वाले हैं। तो बस सब स्टूडेंट शुरू से आखिर तक बने रहेंगे। जो भी क्वेश्चन यहाँ पे हम आपको बताएंगे सब क्वेश्चन का आंसर आप बताते चलिएगा, फिर आप यहाँ से आंसर मिलाते चलिएगा। तो चलिए हम लोग बिना समय गंवाए हुए आज की क्लास को शुरू कर लेते हैं। उससे पहले यदि कोई चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, साथ ही साथ बेल आइकन भी ऑन कर लेंगे और दोस्तों को शेयर भी कर देंगे। तो चलिए आज के क्लास का पहला क्वेश्चन को देखते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, कहा गया निम्न में से कौन अर्धचालक पदार्थ नहीं है। कौन अर्धचालक नहीं है ये हमें बतानी है। चार विकल्प यहाँ पे दिए गए हैं। चारों विकल्प में देखिएगा तो पहला विकल्प आपको दिख रहा होगा सिलिकॉन, दूसरा आपका है जर्मेनियम, तीसरा आपका है पारा, चौथा बोला गया इनमें से कोई नहीं। तो अर्धचालक जो नहीं है वह है आपका पारा, यानी कि विकल्प नंबर जो आपका दिख रहा है सी, ये इसका राइट आंसर होगा जो कि है आपका पारा। चलिए हम लोग अगला प्रश्न यानी कि प्रश्न नंबर रहेगा वो आपका टू, दूसरा नंबर प्रश्न। दूसरा नंबर प्रश्न में देखिएगा तो आपके सामने होगा। दूसरा नंबर प्रश्न में कहा गया आपका ये वाला कलर क्लियर दिखेगा, है ना। दूसरे में कहा गया आपका वोल्ट प्रति एम्पियर प्रदर्शित करता है। किसको प्रदर्शित करता है? चार विकल्प यहाँ भी दिए गए हैं। जल्दी से फटाफट आप लोग आंसर बताएंगे कमेंट में। पहला विकल्प है एम्पियर, दूसरा विकल्प में है वोल्ट, तीसरा विकल्प है ओम, चौथा आपका वाट। तो वोल्ट बाई एम्पियर जो है वो प्रदर्शित करता है ओम को। क्योंकि ओम का जो फॉर्मूला हम लोग लिखते हैं आर बराबर भी बटा आई का लिखते हैं, भी बटा आई, भी अर्थात वोल्ट, आई मतलब एम्पियर, ठीक है, ये तो आपको पता ही होगा, वही आपका ओम को प्रदर्शित करता है। चलिए तीसरा नंबर प्रश्न देखिएगा, आपके सामने होगा तीसरा नंबर प्रश्न। तीसरा में कहा गया विद्युत प्रतिरोध का मात्रक है। विद्युत प्रतिरोध का क्या मात्रक होता है ये बतानी है। चार विकल्प यहाँ भी हैं, जल्दी से सब स्टूडेंट आंसर बताएंगे। पहला आपका एम्पियर, दूसरा आपका वोल्ट, तीसरा है ओम, चौथा आपका वाट। इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका ओम। क्या होगा आपका ओम। तो क्लास को लाइक भी करते चलेंगे और शेयर भी करते चलेंगे दोस्तों को। चलिए चौथा नंबर प्रश्न भी आपके सामने है। चौथा में कहा गया आपका vidhut_dhara का मात्रक होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये सब। एक्सरसाइज नंबर तीन विद्युत चैप्टर जो है आपका उससे पूरा यहाँ पे निचोड़ है इस चैप्टर का, तो पूरा आखिर तक देखिएगा हर एक क्वेश्चन का आंसर। चलिए बहुत अच्छा, इसका भी आंसर आ गया। इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका एम्पियर। vidhut_dhara का एसआई मात्रक क्या होता है तो वो होता है आपका एम्पियर। चलिए चौथा पांचवा नंबर प्रश्न। पांचवा नंबर प्रश्न में कहा गया, थोड़ा ध्यान से देखिएगा पांचवें नंबर में। पांचवा प्रश्न में कहता है एक दो और तीन ओम के तीन प्रतिरोध हैं। कितने प्रतिरोध हैं? तीन प्रतिरोध हैं। इसको श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। किसमें जोड़ते हैं? श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं। तो समतुल्य प्रतिरोध यानी कि फाइनली प्रतिरोध क्या होगा? आपको पता ही होगा कि जब भी श्रेणी क्रम रहेगा नॉर्मल जोड़ होता है, इस, इन तीनों को आप जोड़ दीजिए और आपका आंसर हो जाएगा दो एक तीन और तीन तीन कितना होगा? छः। आंसर का होगा आपका सिक्स ओम, जो कि आपका ऑप्शन नंबर डी में है। ये आपका श्रेणी क्रम हो गया, ठीक है। चलिए छठा नंबर क्वेश्चन देखिए। छठा नंबर क्वेश्चन में कहा गया विभवांतर का एसआई मात्रक क्या होता है? विभवांतर का जो एसआई मात्रक होता है, चार विकल्प यहाँ मौजूद हैं, इसी में से आपका कोई आंसर होगा तो वो आंसर हो जाएगा आपका वोल्ट। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा, जो कि विभवांतर का एसआई मात्रक होता है। चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर आएगा वो आपका सातवां नंबर। सातवां नंबर प्रश्न में कहा गया आपका, देखिएगा ध्यान से, विभव का मात्रक है। विभव का क्या एसआई मात्रक होता है? एम्पियर, सॉरी ये एम्पियर था यहाँ पे, एम्पियर, ठीक है, वोल्ट, ओम और वाट। तो विभव का और विभवांतर का एसआई मात्रक जो होता है दोनों का होता है वो वाट होता है, सॉरी वोल्ट होता है। क्या होता है? विभव हो या हो विभवांतर, उसका एसआई मात्रक क्या होता है? तो वो होता है आपका वोल्ट। चलिए आठवां नंबर प्रश्न, आठवां नंबर प्रश्न देखिएगा, आपके सामने दिख रहा होगा। आठवां नंबर प्रश्न में बोला गया यहाँ पे 100 वाट, क्या लिखा हुआ आपका? 100 वाट लिखा हुआ है और 220 वोल्ट के विद्युत बल्ब के तंतु का प्रतिरोध क्या होगा? क्या बोला गया? प्रतिरोध क्या होगा ये बतानी है हमें। तो देखिए यहाँ पे जो इसका सही उत्तर होगा एक सौ, एक सौ और 220 वोल्ट के तंतु का प्रतिरोध बताना है, तो इसका आंसर होगा चार सौ चौरासी ओम। कितना होगा? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा चार सौ चौरासी। चलिए अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर आएगा वो आपका नौ, नौवां नंबर प्रश्न। नौवां नंबर प्रश्न में देखिएगा तो कहा गया टंगस्टन निम्नलिखित में से किस ताप पर पिघलता है। ध्यान रखिएगा टंगस्टन का ता, के तार का जो गलनांक होता है, होता है वो तो आपका 3000 डिग्री सेल्सियस से ऊपर, 3000 डिग्री सेल्सियस से ऊपर। अब यहाँ पे देखिएगा ध्यान से तो दो मान जो है आपका 3000 डिग्री सेल्सियस से ऊपर है, जो कि 3500 है और 4000 है। तो किस मान पर वो पिघल जाता है? तो ध्यान रखिएगा 3500 डिग्री सेल्सियस पूरेगा तो बिल्कुल वो पिघल जाएगा, तो बचेगा ही नहीं जो हम लोग 4000 डिग्री सेल्सियस पर उसको गर्म करेंगे, क्योंकि टंगस्टन का तार 3500 डिग्री सेल्सियस पर पूर्ण रूप से पिघल जाएगा, ठीक है। चलिए हम लोग अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर आएगा वो आपका नौवा, दसवां नंबर। दसवां नंबर प्रश्न में कहा गया विद्युत शक्ति का मात्रक होता है, यानी पावर, इलेक्ट्रिक पावर का एसआई मात्रक क्या होता है? चार विकल्प यहाँ भी मौजूद हैं, एम्पियर है, वोल्ट है, ओम है और वाट है। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका वाट। चलिए हम चारों आंसर पे एक बार थोड़ा सा फोकस कर देते हैं। एम्पियर विद्युत धारा का एसआई मात्रक होता है, वोल्ट विभव और विभवांतर का एसआई मात्रक होता है, ओम प्रतिरोध का एसआई मात्रक होता है, जबकि वाट पावर यानी कि शक्ति का एसआई मात्रक होता है। चारों पर चर्चा कर दी हम यहाँ पे। चलिए ग्यारहवें नंबर में क्वेश्चन में देखिए, अभी जस्ट हम अभी आपको बताए हैं ऊपर में, बस आपको यहाँ मिल गया। ग्यारहवां नंबर प्रश्न कहता है प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होगा? प्रतिरोध का एसआई मात्रक बतानी है। चार विकल्प यहाँ मौजूद हैं, बस वही चार विकल्प यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। तो प्रतिरोध का जो एसआई मात्रक होता है वो तो आपका ओम का होता है। प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम होता है, जिसको हम लोग ओमेगा से सूचित भी करते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, जो कि रहेगा आपका प्रश्न नंबर बारह। प्रश्न नंबर बारह में देखिएगा क्या कहता है। बारहवां नंबर प्रश्न में कहता है बारह वोल्ट विभवांतर, विभवांतर कितना है? बारह वोल्ट है, और दो बिंदुओं के बीच दो कूलाम आवेश को ले जाने में किया गया कार्य बताना है। बारह वोल्ट विभवांतर के दो बिंदुओं के बीच दो कूलाम आवेश को अगर ले जाया जाएगा तो आपका किया गया कार्य कितना होगा? तो यहाँ पे कार्य बराबर जो होता है दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिएगा और आपका आंसर हो जाएगा बारह दूना चौबीस जूल। कितना होगा आपका? Twenty four. Option number B जो है इसका राइट आंसर होगा ट्वेंटी फोर जूल। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं हम लोग। प्रश्न नंबर आएगा वो आपका, प्रश्न नंबर हो जाएगा वो आपका कितना, वो तेरह नंबर। तेरहवां नंबर प्रश्न में कहा गया सेल से विद्युत वाहक बल का मात्रक। देखिए सेल के विद्युत वाहक बल का मात्रक क्या होता है? यहाँ भी चार विकल्प दिए गए हैं। सेल यानी कि बैटरी, तो उसका जो होता है वो होता है आपका वोल्ट। देखिएगा आप नॉर्मली मार्केट में जाते होंगे, आप बैटरी या सेल लेते होंगे तो हम लोग पूछते हैं ना कितने वाट का है इसका वोल्ट, कितने वोल्ट का, ठीक है। तो वहाँ पे सेल का जो विद्युतीय वाहक बल का जो ऐसा मात्रक होगा वो होगा आपका वोल्ट। ठीक है, चलिए यहाँ पे अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर आएगा वो आपका चौदह नंबर। चौदह नंबर प्रश्न थोड़ा सा हम इसको छोटा कर देते हैं तो क्लियर दिख जाएगा। चलिए अब दिख जाएगा पूरा आपका क्लियर स्पष्ट रूप से। चौदह नंबर प्रश्न में कहा गया एक ए मीटर के स्केल पर जीरो से टू ए मतलब होता है एम्पियर के बीच बीस भाग है, बीस भाग है, तो हमें बताना क्या है, तो इसका आपको बताना है अल्पतमांक। तो ये कैसे निकलेगा, बहुत इजी क्वेश्चन है, अब कुछ नहीं करना है, आप एम्पियर में जो बीस भाग है उससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, यानी कि बीस एम्पियर कितना है, टू एम्पियर है, भाग कितना है, बीस भाग है, मल्टीप्लाई कर दीजिए तो कर जाएगा एक बटा दस बार में। अब एक में दस से भाग कीजिएगा जीरो पॉइंट वन एम्पियर आएगा, कितना आएगा, जीरो पॉइंट वन एम्पियर। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर है वो आपका कितना रहेगा, वो रहेगा पंद्रहवा नंबर क्वेश्चन। पंद्रह नंबर में कहा गया आपका, देखिएगा ध्यान से, आवेश का एसआई मात्रक होता है। तो ध्यान से जल्दी जल्दी आप लोग आंसर बताते रहिएगा, ठीक है, आंसर बताते चलिएगा जल्दी जल्दी। आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है? चार विकल्प यहाँ भी मौजूद है। पहला आपका वोल्ट, दूसरा आपका ओम, तीसरा आपका जूल और चौथा आपका कुलाम्ब। तो आवेश का जो एसआई मात्रक होता है वो होता है आपका कुलाम्ब, या इसको हम लोग कुलाम्ब भी कहते हैं, ठीक है, या कुलाम्ब भी कहते हैं। चलिए सिक्सटीन नंबर, सोलह नंबर प्रश्न। सोलह नंबर प्रश्न में कहा गया, उसको हम लोग क्लियर कर लेते हैं पहले पहले क्वेश्चन पूरा। तो सोलह नंबर क्वेश्चन में कहा गया आपका, जब किसी, क्या आपका, जब किसी चालक तार से vidhut_dhara प्रवाहित होती है तो गतिशील कण क्या होते हैं? जब इलेक्ट्रिक प्रभावित प्रवाहित होती है, एक जगह से दूसरी जगह जाती है, तो गतिशील कण क्या होता है? परमाणु होता है, या आयरन होता है, या प्रोटॉन होता है, या इलेक्ट्रॉन होता है। इसका बिल्कुल इजी क्वेश्चन, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था। इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन के स्थाना स्थानांतरण से ही विद्युत vidhut_dhara का एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचना कहा जाता है, ठीक है। चलिए सत्रहवां नंबर प्रश्न को देखते हैं। सत्रह नंबर में कहा गया, इनमें से कौन सुचा विद्युत का सुचालक है, किससे बिजली आसानी पूर्वक प्रवाहित हो जाएगी? पहला आपका है सल्फर, दूसरा आपका है प्लास्टिक, तीसरा आपका आयोडीन, चौथा आपका ग्रेफा, ग्रे, ग्रेफाइट। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर डी ग्रेफाइट, जो कि पेंसिल के बीच में आपको दिख जाएगा। ये होता है ग्रेफाइट, जो कि विद्युत का सुचालक होता है, यानी कि कंडक्टर पदार्थ होता है। चलिए अठारहवां नंबर, अठारहवां में कहा गया आपका विभवांतर का मात्रक होता है। आपको हम पहले ही बता चुके हैं, विभव का क्वेश्चन रिपीट हो गया। विभव का और विभवांतर दोनों का ऐसा ही मात्रक का होता है, वोल्ट होता है। बहुत अच्छा, दोनों का ऐसा मात्रक का होता है, वोल्ट होता है। चलिए अगला प्रश्न जो कि रहेगा प्रश्न नंबर आपका उन्नीस। उन्नीस में कहा गया विद्युत बल्ब का तंतु किस धातु का बना होता है? विद्युत बल्ब का तंतु किसका बना होता है ये हमें बतानी है। तो ये जो बनी होती है विद्युत बल्ब का तंतु, वो होता है आपका टंगस्टन का। किसका होता है? टंगस्टन का होता है, जो कि आपका विकल्प नंबर बी में है। ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे हम लोग चैप्टर वाइज अभी Objective कर रहे हैं। हम आपको पूरा जो भी आपका बुक है, सिलेबस है, science, सोशल science, जो भी लैंग्वेज पेपर है, मैथ, सबका हम चैप्टर वाइज पहले Objective करा देंगे। उसके बाद पूरा बुक से हम यहाँ पे आपको कराएंगे पूरा प्रैक्टिस से। पूरा प्रैक्टिस हम आपको इस चैनल के माध्यम से आपको हर एक सब्जेक्ट का करा देंगे। बस आपको लगातार प्रत्येक दिन क्लास के साथ जुड़े रहना और प्रत्येक क्लास में रहना है, क्लास को ध्यानपूर्वक करना है। चलिए एक सौ, सॉरी, क्वेश्चन नंबर बीस होगा। बोला गया आप दस ओम और बीस ओम के दो प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में, देखिए श्रेणी क्रम, श्रेणी क्रम रहता है, इसका अर्थ होता है R one plus R two, बस इतना ही होता है। दस प्लस बीस कितना होता है? तीस होता है। आंसर हो जाएगा आपका तीस ओम। कितना?
तीस ओम विकल्प नंबर हो जाएगा इसका आंसर सी नंबर, ठीक है। श्रेणी क्रम में ऐसे जोड़ते हैं। चलिए यहाँ पे अब देखते हैं हम लोग इक्कीस नंबर क्वेश्चन। इक्कीस में कहा गया आपका किसी बल्ब से 220 वोल्ट पर दो एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है तो इसका हमें प्रतिरोध बताना है। क्या बताना है? प्रतिरोध। ध्यान दीजिएगा, हम आपको पहले बता चुके हैं प्रतिरोध का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका वोल्ट बटा एम्पियर, वोल्ट बटा एम्पियर। आप देखिएगा यहाँ पे वोल्ट कितना 220 है, एम्पियर कितना 2 एम्पियर है, तो ये ये दो से बाहर कर दो तो हो जाएगा 110। कितना? 110 ओम हो जाएगा। कितना हो जाएगा आपका? 110 ओम हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए अब देखते हैं हम लोग जो कि रहेगा प्रश्न नंबर कितना 22 में। 22 नंबर प्रश्न में कहता है बैटरी से किस प्रकार से धारा प्राप्त होती है, बैटरी से किस प्रकार की धारा निकलती है ये हमें बतानी है। इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका डीसी धारा, है ना, डायरेक्ट करंट, जिसको हम लोग दिष्ट धारा कहते हैं। एक होता है एसी जो कि आपके सामने दिख रहा होगा, जिसका पूरा नाम होगा अल्टरनेटिव करंट, प्रत्यावर्ती धारा, ठीक है। 23 नंबर क्वेश्चन देखिए, 23 में कहा गया आपका आमीटर को, आमीटर को विद्युत परिपथ में किस क्रम में जोड़ी जाती है, किस क्रम में जोड़ी हमें, तो आमीटर को हम लोग या ए आमीटर कहो या आपको ए मीटर कहिए, ये जोड़ी जाती है श्रेणी क्रम में। किस क्रम में? आमीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ी जाती है। चलिए अगला प्रश्न, तीस क्वेश्चन मात्र यहाँ पे देखने वाले हम लोग। बस अगला क्वेश्चन देखिएगा, अपोजिट है यहाँ पे। कहा गया वोल्ट मीटर को विद्युत परिपथ में कैसे जोड़ा जाता है, यानी कि किस क्रम में जोड़ा जाता है, किसको? वोल्ट मीटर को। तो ध्यान दीजिएगा, इससे पहले वाला क्वेश्चन था वो था ए मीटर या आ मीटर को श्रेणी क्रम में जब जोड़ते हैं तो वोल्ट मीटर को हम लोग समांतर क्रम में जोड़ने का काम करते हैं। विकल्प नंबर हो जाएगा आपका बी। <coughs> चलिए देखें, अब देखिए क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है 25 नंबर। 25 में कहा गया विभवांतर मापने वाले यंत्र को क्या कहा जाता है। तो विभवांतर मापने वाले यंत्र को हम लोग क्या कहते हैं, तो कहते हैं वोल्ट मीटर। क्या कहते हैं? वोल्ट मीटर। ऑप्शन नंबर हो जाएगा आपका बी नंबर। ध्यान दीजिएगा, ए मीटर से विद्युत धारा मापी जाती है, वोल्ट मीटर से विभवांतर मापी जाती है। चलिए twenty six, twenty six number कहा गया एक वोल्ट कहलाता है। एक वोल्ट क्या कहलाता है, तो एक वोल्ट जो कहलाता है वो तो आपका जूल प्रति कूलाम। क्या होता है? जूल प्रति कूलाम को एक वोल्ट कही जाती है। हम आपको पूरा टॉपिक वाइज क्लास करा चुके हैं, आपको कहीं पे किसी क्वेश्चन में कन्फ्यूजन हो तो आप पूरा टॉपिक वाइज समझ लीजिएगा, पूरा कन्फ्यूजन आपका दूर हो जाएगा। चलिए हम लोग 27 नंबर प्रश्न को देखते हैं। 27 में कहा गया किलोवाट घंटा मात्रक है। किलोवाट घंटा किसका मात्रक है, तो किलो किलोवाट घंटा जो मात्रक है वो है विद्युत ऊर्जा का। क्या है आपका? विद्युत ऊर्जा का। विद्युत ऊर्जा का जो मात्रक होता है वो होता है आपका किलोवाट आवर, और किलोवाट आवर को ही यूनिट कही जाती है, जिससे घरों में बिजली बिल जो आती है वो यूनिट के हिसाब से यानी कि किलोवाट आवर के हिसाब से ही आती है। चलिए ट्वेंटी एट नंबर, ट्वेंटी एट भी क्लियर है आपके सामने। ट्वेंटी एट में कहा गया विद्युत हीटर की कुंडली किसका में किसका प्रयोग होता है? विद्युत हीटर की हीटर की जो कुंडली होती है इसमें किसके तार का प्रयोग करते हैं? पहला ऑप्शन नाइक्रोम है, दूसरा टंगस्टन है, तीसरा तांबा है, चौथा आपका जस्ता है। इसका उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, नाइक्रोम की तार। तो याद रखिएगा विद्युत हीटर में नाइक्रोम की तार का प्रयोग किया जाता है। चलिए ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन नंबर में कहा गया विद्युत चुंबक बनाए जाते हैं। आपको हम बताए हैं चुंबक एक अस्थायी चुंबक होता है, एक विद्युत चुंबक होता है। तो विद्युत चुंबक किस प्रकार के लोहे से बनाई जाती है? इस्पात के, चांदी के, पीतल के, नरम लोहे के। तो ये जो बने होते हैं वो होते हैं आपके नरम लोहे के। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। चलिए आज के क्लास का अंतिम क्वेश्चन, और आपको एक क्वेश्चन देंगे खुद से, आप कमेंट में उसका आंसर बताएंगे। यहाँ पे तीसवा नंबर क्वेश्चन है, vidhut_dhara उत्पन्न करने की युक्ति को क्या कहते हैं? तो जो युक्ति vidhut_dhara उत्पन्न करती है उसको कहते हैं हम लोग जनित्र। जनित्र जिसको अंग्रेजी में जनरेटर कही जाती है। तो जनित्र किसे कहते हैं? जो vidhut_dhara उत्पन्न करती है उसको हम लोग जनित्र यानी, यानी कि जनरेटर कहते हैं। अब अंतिम क्वेश्चन आप सबके लिए है। अंतिम क्वेश्चन में यहाँ पे कहा गया एक एचपी यानी कि अश्व शक्ति बराबर होता है कितना वाट? एक एचपी में कितना वाट होता है, अर्थात एक अश्व शक्ति में कितना वाट होता है, ये आप हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे इसका सही आंसर। उम्मीद करते हैं आज के इस क्लास में यानी तीस प्रश्नों में आपका अधिक से अधिक सही हुआ होगा। तो आप कमेंट बॉक्स में ये भी कमेंट करके बताएंगे कि तीस में आपका कितना सही हुआ। क्लास पसंद आई होगी, क्लास को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा सब स्टूडेंट, और जो दोस्त क्लास में नहीं पहुंच पाए होंगे सबको शेयर कर देंगे, और जो चैनल पे नए होंगे, पहली बार क्लास कर रहे होंगे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे ताकि इस तरह का जो भी क्लास है हर एक क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा और आप भी बिल्कुल आसानी पूर्वक हमारे साथ प्रत्येक दिन क्लास कर सकते हैं और अपनी तैयारी को और मजबूत बना सकते हैं। तो फिर मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में। जय हिंद।